ganpati के सेवेंथ डे के भोग के लिए आज हम बेसन के modak बना रहे हैं जो मुँह में एकदम घुल जाते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है ये आधा कप शुद्ध घी। इसको कढ़ाई में डाल के मेल्ट कर लेंगे और मैं बेसन ले रही हूँ करीब डेढ़ कप। तो अंदाज़ जो है वही लीजिएगा तो बहुत अच्छे आएँगे। अब ये डाल के और बिल्कुल धीमी आंच पे, मतलब एकदम स्लो फ्लेम पे हमें धीरे धीरे इसको भूनना है। इस तरह से ये देखिए बिल्कुल एकदम ऐसे पतला सा ये हो जाएगा। तो पहले सूखा सा रहेगा, फिर ये धीरे धीरे इस तरह का टेक्सचर हो जाएगा। और यदि हम एकदम धीमी आंच पे और थोड़ी मोटी कढ़ाई रहती है भूनेंगे तो करीब हमें 18 से 20 मिनट लगते हैं। भुनने पे एक भीनी सी खुशबू आने लगती है तो समझ में आ जाता है कि भुन गया है। और अब हम इसमें करीब एक कप से ज़रा सा कम मैंने शक्कर लिया है। डेढ़ कप बेसन में एक कप से थोड़ा सा कम शक्कर लिया है। शक्कर डालने के बाद बस जैसे ही घुल जाएगी हम इसमें डालेंगे दूध। दूध की क्वांटिटी हमें चाहिए, जैसे हमने जितना बेसन लिया है, जैसे हमने डेढ़ कप बेसन लिया है तो डेढ़ कप ही मलाई वाला दूध लेंगे, जिसमें मलाई अच्छे से हो। तो मलाई वाला दूध डालते डालते थोड़ा थोड़ा डालते डालते और चलाते जाएंगे। आप देखेंगे इसका टेक्सचर काफ़ी चेंज होता जाएगा। पहले तो ये कढ़ाई में थोड़ा सा चिपकेगा, बट धीरे धीरे जब हम पूरा दूध डाल देंगे तो वो धीरे धीरे पूरा दूध सोखता जाएगा और फिर बाद में चलाते चलाते और ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा। तो पहचान यही है कि इस पूरी तरह से पक गया। कैसे पहचानेंगे? तो जब वो कढ़ाई अच्छी तरह से छोड़ने लगेगा तो समझ जाइए कि ये हमारा बेसन जो है वो अच्छे से पक गया है, ये हमारा जो modak के लिए जो मटेरियल है वो रेडी हो गया है। अब इसी स्टेज में आप इसमें या तो ड्राई फ्रूट्स या इलायची डाल सकते हैं, बट बेसन का जो अपना टेस्ट ही रहता है ना, घी के साथ जो भुनने के बाद जो टेस्ट आता है वही बहुत अच्छा लगता है। तो मैं क्या कर रही हूँ, ऐसे ही स्टेज में इसमें देखिए मैंने पिस्ता हल्का हल्का किनारे किनारे लगा दिया, वो बस बाहर से दिखेगा तो सुंदर बहुत अच्छा लगेगा। तो इस तरह से ये modak के सांचे में डाल के हम modak बना लेंगे। अभी तक यदि आपने मेरे पिछले modak के वीडियोस नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल में जाके ज़रूर एक बार देखिएगा और ट्राई कीजिएगा। सब एक से बढ़ के एक टेस्ट वाले हैं, तो आपको जो पसंद आए आप वो modak ट्राई कर सकते हैं। घर पर ही बाज़ार से भी अच्छे एक से एक modak आप घर में ही बनाइए और भोग लगाइए। इसी को आप बर्फ़ी या लड्डू का भी शेप दे सकते हैं, बट स्वाद तो वही रहेगा जो बहुत टेस्टी है। तो एक बार आप भी इसी तरीके से ये मिठाई ज़रूर ट्राई कीजिएगा और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए।